M P board कक्षा दसवीं के विद्यार्थियों को अध्याय छह से यहाँ पे महत्वपूर्ण प्रश्न बताने वाला हूँ। ये जो प्रश्न बता रहा हूँ ये अर्धवार्षिक और आपके वार्षिक पेपर के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है, क्योंकि जिस हिसाब से ब्लूप्रिंट बना है उसी हिसाब से मैं पूरा प्रश्न बताऊंगा और यही से प्रश्न आएगा और कहीं से नहीं आएगा। तो अध्याय छह में दिया है त्रिभुज दिया हुआ है, ठीक है। तो अध्याय छह में त्रिभुज दिया है और इस त्रिभुज वाले जो अध्याय है इससे टोटल पांच अंक के प्रश्न आएंगे। तो तीन प्रश्न एक एक अंक का रहेगा और एक प्रश्न दो अंक का रहेगा। तो एक एक अंक वाले प्रश्न में हमें ज्यादा पढ़ना है क्योंकि तीन प्रश्न आएगा और एक अंक के प्र, आ, मतलब दो अंक के प्रश्न सिर्फ एक आएगा। तो दो अंक के प्रश्न में किस किस को पढ़ना है उसको बता देता हूँ, उसी को ही पढ़ के आपको एग्जाम में जाना है। तो चलो मैं आपको दिखाता हूँ पहले वस्तुनिष्ठ प्रश्न। तो देखो पहला प्रश्न यहाँ पे, एक सेकेंड, यहाँ पे देख सकते हो, ठीक है। यहाँ पे क्या कहा है, यदि किसी त्रिभुज की एक भुजा के समांतर अन्य दो भुजाओं को भिन्न भिन्न बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने के लिए एक रेखा खींची जाए तो अन्य दो भुजाओं भुजाएं एक ही अनुपात में विभाजित हो जाती है। इस कथन को निम्नलिखित नाम से जाना जाता है। तो उत्तर क्या लेना है, आधारभूत अनुपातिक प्रमेय कहते हैं उसे, ठीक है, ये लेना है। इसके बाद देखो एक सेकेंड, दूसरा प्रश्न। दूसरा प्रश्न में देखो त्रिभुज ए बी सी में ए बी का जो मान है छह अंडर रूट तीन दिया है सेंटीमीटर और ए सी का मान बारह दिया है और बी सी का मान छह दिया है, तो कोण बी का मान होगा, तो कोण बी का मान नाइन्टी अंश होगा, ठीक है, ये लेना है। चलो ठीक, आगे दिखाता हूँ। इसके बाद तीसरा प्रश्न देखो, किसी त्रिभुज ए बी सी में डी ई समांतर ए बी तथा सी बी बराबर है तीन सेंटीमीटर, ई सी बराबर चार सेंटीमीटर, तो बी बराबर छह सेंटीमीटर, तब डी ए होगा, तो डी ए का मान जो है चार दशमलव पांच होगा, ठीक है। इसे समझाने की जरूरत नहीं है, ये आसान प्रश्न है, बस एक त्रिभुज बनाना है। त्रिभुज बनाने के बाद चलो आगे वाले प्रश्न में आपको बता दूंगा कैसे बनाना है, ठीक है। देखो इसके बाद क्या है, चौथा प्रश्न, यदि एक त्रिभुज में किसी एक भुजा का वर्ग अन्य दो भुजाओं के वर्ग वर्ग के योग के बराबर हो तो पहली भुजा का सम्मुख कोण होगा नब्बे अंश का होगा। पांचवा प्रश्न देखो, किसी त्रिभुज त्रिभुज ए बी सी में डी ई समांतर बी सी है तो ए डी बराबर x, D B x minus दो, ए ई बराबर एक्स प्लस दो तथा ई सी बराबर एक्स माइनस एक, तब एक्स का मान होगा तो चार होगा, ठीक है। छठवां देखते हैं, आ, दो समरूप त्रिभुजों के भुजाओं का अनुपात चार अनुपात नौ है तो त्रिभुज के क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा, तो सोलह अनुपात इक्यासी होगा। पाइथागोरस प्रमेय भारत में निम्न निम्न गणितज्ञ द्वारा दिया गया था, तो ये यहाँ पे उत्तर क्या लेना है, बौधायन लेना है। सभी वर्ग होते हैं समरूप होते हैं। नौवां प्रश्न, एक आदमी पूर्व की ओर बारह मीटर चलता है, फिर वह उत्तर की ओर नौ मीटर चलता है, अब वह प्रारंभिक बिंदु से कितनी दूर दूर पर है, तो पंद्रह मीटर दूर पर है।
दसवां है, निम्न में कौन आ, कौन सा समकोण त्रिभुज है यदि भुजाओं की लंबाई निम्न है, तो यहाँ पे छह आठ दस लेना है। ग्यारहवा है, दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफल क्रमशः नौ सेंटीमीटर स्क्वायर और सोलह सेंटीमीटर स्क्वायर, तो उसकी भुजाओं का अनुपात, तो ये तीन अनुपात चार लेना है आपको। बारहवा है, देखो त्रिभुज ए बी सी एक समबाहु त्रिभुज समकोण त्रिभुज है जहां ए बी बराबर चार अंडर रूट दो सेंटीमीटर है और बी कोण बी का मान नब्बे अंश है, तो उसके कर्ण का लंबाई बताइए, तो आठ सेंटीमीटर कर्ण की लंबाई होगा। आ, किसी समबाहु त्रिभुज में ए डी पर लंब है बी सी हो तो तो इसका उत्तर हो जाएगा थ्री ए बी स्क्वायर बराबर फोर ए डी स्क्वायर हो जाएगा। इसके बाद रिक्त स्थान देख लेते हैं। देखो रिक्त स्थानों की पूर्ति में पहला प्रश्न देखो, सभी वृत्त खाली स्थान होते हैं तो समरूप होते हैं, सभी वर्ग समरूप होते हैं, यहाँ भी समरूप आ जाएगा, सभी समबाहु त्रिभुज समरूप होते हैं, ठीक है, यहाँ पे समबाहु लेना है। आ, दो समान कोणीय त्रिभुजों के उनकी संगत भुजाओं का अनुपात सदैव क्या होता है, समान होता है। पांचवा, यदि एक रेखा किसी त्रिभुज की दो भुजाओं को एक ही अनुपात में विभाजित करे तो वह तीसरी भुजा खाली स्थान के होती है, तो क्या होती है, समांतर होती है। छठवां प्रश्न देखो, समरूप त्रिभुज की संगत भुजाएं समानुपातिक होती है, समरूप त्रिभुज के संगत कोण बराबर होते हैं, दो समरूप त्रिभुजों के क्षेत्रफल का अनुपात किन्हीं दो भुजाओं के वर्गों के अनुपात के बराबर होता है, यदि दो त्रिभुज की संगत भुजाएं समानुपातिक है तो त्रिभुज समरूप होंगे। दसवां देखो, दो समरूप त्रिभुज क्षेत्रफल सोलह अनुपात नौ का अनुपात है तो ये क्या होगा, चार और तीन हो जाएगा। इसके बाद देखो दो समरूप त्रिभुजों के अनुपात यहाँ पे नौ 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 नहीं इक्यासी और ग्यारह ग्यारह में क्या होता है, एक सौ इक्कीस आ जाएगा, ठीक है। चलो अब यहाँ पे देखो सही जोड़ी मिलाओ देख लेते हैं। तो देखो सही जोड़ी मिलाओ में पहला देखते हैं त्रिभुज समरूप होते हैं, तो इसको आपको लेना है समबाहु में लेना है। आधारभूत अनुपातिक प्रमेय थेल्स का है, थेल्स ने दिया है। आ, सभी आ, सभी वर्ग होते हैं तो समरूप होते हैं। पाइथागोरस प्रमेय कर्ण स्क्वायर बराबर आधार स्क्वायर प्लस लंब स्क्वायर होता है, ठीक है। इसके बाद त्रिभुजों की माध्यिका समांगी और समरूप त्रिभुज की संगत भुजाएं, यहाँ पे आपको क्या लेना है, अनुपातिक में लेना है, ठीक है। इसके बाद एक शब्द एक वाक्य में उत्तर देख लेते हैं। एक शब्द एक वाक्य में उत्तर में देखो पहला क्या है, क्या सभी समबाहु त्रिभुज समरूप होते हैं, नहीं लेना है। सभी वर्ग आ, सभी क्या सभी वर्ग समरूप होते हैं, हाँ। थेल्स प्रमेय का कथन लिखो, तो थेल्स प्रमेय का कथन क्या है, तो यहाँ पे देखो उत्तर में दिखा देता हूँ। देखो यहाँ पे है, यदि किसी त्रिभुज की एक भुजा के समांतर अन्य दो भुजाओं को भिन्न भिन्न बराबर पर प्रतिच्छेद करे तो एक रेखा खींची जाए तो ये अन्य दो भुजाओं भुजाएं एक ही अनुपात में विभाजित हो जाती है, ये थेल्स का प्रमेय है। ठीक है, इसी तरह से देखो चौथा क्या है, पाइथागोरस प्रमेय की कथन लिखो। पाइथागोरस प्रमेय क्या होता है, तो देखो एक समकोण त्रिभुज में कर्ण का वर्ग शेष दो भुजाओं के वर्गों के योग के बराबर होता है, मतलब दोनों के योग के बराबर होता है, तो उसे हम क्या कहते हैं, उसे हम समकोण कहते हैं। इसी तरह से क्या देखो पांचवा, क्या भुजाएं छह आठ दस सेंटीमीटर निर्मित त्रिभुज समकोण त्रिभुज है, हाँ। छठवां है, एक आदमी दस मीटर पूर्व की ओर और उसके पश्चात चौबीस मीटर की उत्तर की ओर जाता है, तो उस तो प्रारंभिक बिंदु से दूरी क्या होगी, तो इसका उत्तर हो जाएगा छठवां का छब्बीस मीटर हो जाएगा। यदि कोई दो समरूप त्रिभुजों की माध्यिकाओं का अनुपात चार अनुपात पांच है तो उनके क्षेत्रफलों का अनुपात सोलह और पच्चीस हो जाएगा। समकोण त्रिभुज की सबसे बड़ी भुजाओं को कहते हैं कर्ण कहते हैं। ठीक है, अब सत्य असत्य देख लेते हैं। तो देखो सत्य असत्य में, ठीक है, ये वाला प्रश्न जो है ये सत्य है, ये सत्य है, जिसे मैंने काटा है वो असत्य है, ये भी सत्य है, ये सत्य है, पांचवा छठवां सत्य है। ठीक है, सातवां को दिखाता हूँ, सातवां यहाँ पे मैं इसे पढ़ के बता नहीं रहा हूँ। सातवां सत्य है, आठवां सत्य है, नौवां सत्य है, ये भी सत्य है, दसवां ग्यारहवां सत्य है और बारहवां जो है वो भी सत्य है। ठीक है, इसके अलावा दो और प्रश्न है उसको भी देख लेते हैं। यहाँ पे देखो ये दोनों असत्य है। ठीक, अब मैं आप लोगों को दो दो नंबर के प्रश्न दिखाता हूँ। तो दो दो नंबर के जो प्रश्न है उसे मैं आपको दिखा रहा हूँ, यहां से दिखा रहा हूँ, देखो। ठीक है, अति लघुत्तरीय प्रश्न क्रमांक में देखो तो दो दो नंबर बताइए कि निम्नलिखित आकृतियों समरूप है या नहीं। कैसे पता चलेगा कि समरूप है कि नहीं? तो देखो समरूप होने के लिए आपको क्या करना है, समरूप होने के लिए देखो समरूप है कि नहीं पता चल जाएगा। ये ए आकृति बी आकृति है, तो देखो समरूप होने के लिए क्या होता है, ये जो कोण है ना वो बराबर होने चाहिए। तो इसका कोण तो नब्बे अंश का है, लेकिन इसमें किसी का भी नब्बे अंश का नहीं है, इसलिए ये समरूप नहीं है। ठीक है, पहला समरूप नहीं पता चल गया। दूसरा देखो समरूप है कि नहीं, ये समरूप है। ठीक है, समरूप कैसे है, ये नब्बे अंश का इसका ये कोण, तो इसका ये वाला, मतलब संगत कोण क्या है, बराबर समरूप होना चाहिए, मतलब संगत कोण बराबर होना चाहिए। ये नब्बे है तो ये नब्बे है, ये नब्बे है तो ये इसके साथ नब्बे, ये नब्बे है तो ये, और ये नब्बे है तो ये भी नब्बे है, मतलब क्या है, ये समरूप है। दूसरा समझ में आ गया, समरूप पहचानना समझ में आ गया। ठीक है, और अगर सर्वांग सम कहता तो क्या कहते, सर्वांग सम में क्या है, दोनों आकृति सेम टू सेम रहेगा, जैसे ये आकृति वैसे ये दिखना चाहिए, या ये जैसा वैसा ये आकृति होना चाहिए, तब क्या होगा, सर्वांग सम होगा। और सर्वांग सम जो होता है ना उसमें ऑटोमेटिकली वो आ, उनके सभी कोण समान होते ही हैं, भुजा तो समान होंगे, उसके साथ कोण अपने आप समान हो जाता है। लेकिन समरूप में भुजा कभी समान नहीं होता है। हो सकता है कोई आकृति बड़ा और छोटा हो सकता है, ठीक है, लेकिन उसके सिर्फ कोण बराबर होंगे, भुजा बराबर नहीं होता है। तो यही उसमें डिफरेंस है, याद रखना। ठीक है, अब दो नंबर के प्रश्न देखो।
दो नंबर के प्रश्न में मैं दिखाता हूँ, ये दो दो नंबर के प्रश्न है, देखो ये वाला है, ठीक है। तो क्या कहा है, त्रिभुज पी क्यू आर की भुजाएं पी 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 आर और क्यू आर पर क्रमशः बिंदु एस और टी इस प्रकार इस प्रकार स्थित है कि कोण पी बराबर कोण आर टी एस। दर्शाइए कि त्रिभुज आर पी क्यू समरूप त्रिभुज आर टी एस। ठीक, तो देखो क्या करना है, पहले ये जो दिया है ना उसको लिख लेते हैं। ये सब चीज दिया है कह के मैंने यहाँ तक पूरा मान लो फॉर्मेलिटी में लिख लिया, ठीक है। इसके बाद जो दो त्रिभुज है उसको भी दिया है, ये दोनों त्रिभुज, तो ये देखो ये दोनों त्रिभुज को भी मैंने लिख दिया। लेकिन मुझे क्या सिद्ध करना है, समरूप सिद्ध करना है। तो समरूप का नियम क्या होता है कि ये कोण जितना है उतना ये होगा, इसका मतलब ये दोनों कोण बराबर हो रहा है। तो आपको बताना है कि P, देखो यहाँ पे क्या है, देखो यहाँ पे क्या क्या बताया है, ध्यान देना, आर पी क्यू कहाँ पे है भाई, आर पी क्यू, तो R P Q R P Q, तो इस वाले में क्या लेना है, आर एस टी, ठीक है। ये दोनों एक दूसरे के क्या होंगे, बराबर हो गए, ठीक है, समान संगत संगत कोण बराबर। तो तीन भुजा है, देखो एक दो और तीन, सॉरी कोण, तीन कोण, ये तीनों कोण और ये तीनों कोण, ये अपने संगत कोण के साथ क्या है, बराबर है, इसलिए इसे हम क्या कहते हैं, भुजा कोण कोण नियम। तो कोण को ए से दर्शाते, ए ए समरूपता प्रमेय, तो इसलिए समरूपता। अगर ये सर्वांग सम होता तो ये जितना बड़ा आकृति है उतना बड़ा ये भी आकृति होता, तब होगा, ठीक है। तो ये सिद्ध हो गया, ठीक। आगे देखते हैं, यहाँ भी क्या पूछा है, देखो इसमें भी वही पूछा होगा, देख लेते हैं। अनुपातों क्षेत्रफलों का अनुपात ज्ञात कीजिए कह रहे हैं, बहुत आसान है, ये पूरा फॉर्मेलिटी जो दिया है ना ऊपर में, ये पूरा लिख दिया है इसमें, ठीक है, यहाँ तक के लिख दिया है। अब क्या करेंगे, अब मेन चीज जो है ना हमारा सॉल्यूशन है वो यहाँ से शुरू होगा। देखो यहाँ पे डी एफ है, कहाँ पे है, देखो डी एफ, डी एफ के बराबर क्या होगा, ये बी सी होगा, ठीक है। तो डी एफ को भाग दे रहे हैं किससे, बी सी से, मतलब छोटे भुजा को बड़े भुजा से भाग दे रहे हैं। तो तीन भुजा है तो तीन भुजा को तीनों भुजा से भाग देंगे, ठीक है। इसके बाद डी ई देखो, ये डी ई है तो डी ई को भाग दे रहे हैं, ये देखो ये जिस दिशा में जा रहा है वैसे ये भी जा रहा है ए सी, तो ए सी से भाग करेंगे। और ये एफ ई है, मतलब ई एफ है, तो ई एफ जैसे जा रहा है वैसे ही ये जा रहा है ए बी, भाग दे दिए। तो ये क्या है, ये जितना है ना उसके दो गुना बड़ा वाला भुजा है, तो ऊपर को अगर एक रख देंगे तो नीचे का मान कितना होगा, दो, तो एक बटे दो आ गया, ठीक है। अब ये क्या बता रहा है, ये समरूप दर्शा रहा है, ठीक है। तो दोनों त्रिभुज समरूप हो गया। अब क्या करेंगे, इसको वर्ग कर देंगे, ठीक है, किसको, इन दोनों त्रिभुजों को, या इनमें से कोई एक भुजा को हम वर्ग कर देंगे, तो वर्ग करेंगे एक बटे चार आ जाएगा। तो ये आ गया इसका उत्तर, बहुत आसान था, ठीक है। चौथा देखो, चौथा में क्या पूछा है, यहाँ भी समरूप ही पूछा होगा, देख लेते हैं। देखो ये पूरा फॉर्मेलिटी यहाँ पे लिख दिया है, ये पूरा फॉर्मेलिटी है ना, इसको सिर्फ एक बार पढ़ लेना, या पढ़ने की जरूरत नहीं है, जो लिखा है प्रश्न में वही प्रश्न पूरा का पूरा यहाँ पे उतार दिया है समझो, ठीक है। ये थोड़ा अलग तरीके से लिखा है लेकिन वही है, उतार देते हैं ये लोग पूरा का पूरा, ठीक है। मेन जो सॉल्यूशन है वो बस इतना ही है सॉल्यूशन, इतना ही सॉल्यूशन है। ये तो पूरा जो दिया है ना उसको ना दिया है कह के हम लिखते हैं ना, तो ये पूरा दिया है कह के लिख दिया है, ठीक। मेन जो सिद्ध करना है वो देखते हैं, जैसे पी एम स्क्वायर और क्यू एम और इंटू एम आर सिद्ध करना है, ठीक है। तो यहाँ पे दो त्रिभुज लेंगे, एक बड़े त्रिभुज एक छोटे त्रिभुज। तो देखो P M R, P M R छोटा है, इसके बाद देखो क्यू एम और पी, मतलब दो त्रिभुज है तो दोनों त्रिभुज मतलब बराबर है कि नहीं हम चेक कर लेते हैं समरूप में, ठीक है। तो यहाँ पे देखो, यहाँ पे पी एम, पी एम तो पी एम अपान क्या लिखोगे, क्यू क्यू एम, ये वाला हो जाएगा। फिर बराबर लिखोगे, फिर क्या लिखोगे एम, यहाँ पे आर करेंगे तो एम आर के बराबर क्या हो जाएगा, ये पी यहाँ बराबर नहीं अपान अपान एम पी, तो एम पी हो गया। ये दोनों क्या हो गया तिरिया गुणा, और ये दोनों तिरिया गुणा, तो इस तरह से ये मान आ गया, ठीक है। पांचवा देखते हैं, पांचवा प्रश्न देखो क्या निकालना है भैया। तो यहाँ पे देखो दो हज़ार उन्नीस में ये प्रश्न आया था, तो ये इंपॉर्टेंट है, मान लो हो सकता है ये कभी भी ये प्रश्न कोई भी ईयर्स में आ सकता है, ठीक है। तो देखो ए बी सी एक समबाहु त्रिभुज है जिसका कोण सी समकोण है, तो सिद्ध कीजिए कि ए बी स्क्वायर बराबर दो ए सी स्क्वायर है, ठीक है। तो त्रिभुज ए बी सी एक, यहाँ पे ये पूरा फॉर्मेलिटी दिया वाला है, ठीक है। हमें क्या देखना है, मेन चीज देखना है कि हमें निकालना है ए का बी का वर्ग बराबर दो ए सी, ठीक है। तो ये जो कर्ण है इसके, तो कर्ण का सूत्र आपको पता है, पाइथागोरस प्रमेय पता है ना, तो कर्ण होता है ए बी का वर्ग होता है, तो ए बी का वर्ग और इसके बाद ये दोनों और ये दोनों, ये रहा मैंने लिख दिया बी सी का वर्ग और ए सी का वर्ग पाइथागोरस प्रमेय में। अब यहाँ पे क्या कहा है कि दोनों भुजाएं बराबर है, मतलब ये जितना है उतना ये भी है, तो मैं क्या करूंगा, बी सी को भी मैं ए सी लिख सकता हूं, जब बराबर है बिल्कुल लिख सकता हूं, तो बी सी की जगह में ए सी का वर्ग, अब ए सी वर्ग ए सी वर्ग जोड़ के कितना दो ए सी वर्ग, आगे सिद्ध हो गया। बहुत आसान रहता है ऐसे प्रश्नों को सिद्ध करना। इसी तरह से देखो छठवां प्रश्न कैसे सिद्ध करेंगे। छठवां प्रश्न भी देखो, देखो छठवां प्रश्न में क्या है, यहाँ पे कुछ इस प्रकार से दिया हुआ है ना, तो यहाँ पे दिया है क्या कि पूरा फॉर्मेलिटी लिख दिया है। अब ये पाइथागोरस प्रमेय यहाँ पे लगा दिया, और प्रमेय लगाने के बाद देखो सेम टू सेम है, क्या मैं सिद्ध करूंगा वही तो सिद्ध होगा यहाँ भी, ठीक है। ये ये भी वही सिद्ध हो रहा है, मतलब सेम टू सेम छठवां प्रश्न है समझो। चलो मैं इसको सिद्ध नहीं कर रहा हूँ, ठीक है, सेम टू सेम होगा। एबीसी क्या है, त्रिभुज है, बस बताया इसमें, ठीक। इसके बाद ये जो प्रश्न है ये दो नंबर का है, ठीक है। यहाँ पे देखो पहला नहीं देखेंगे, पहला आएगा भी नहीं एग्जाम में, ठीक है, वो दो नंबर के लायक नहीं, वो बहुत बड़ा प्रश्न है। हाँ ए, एक बार वो जरूर आया था, मैं दिखा देता हूँ यहाँ पे। ये देखो ये वाला प्रश्न है, ये वाला प्रश्न आया था, लेकिन उस समय इसके जो आ, मतलब जो ब्लूप्रिंट है ना, हो सकता है बड़ा रहा होगा, इसलिए ये बहुत बड़ा बना था। है तो सरल प्रश्न है, उसमें बहुत सारे बने हुए हैं यहाँ तक इसका उत्तर, ठीक है। लेकिन जो आने वाले हैं या आ सकता है वैसे प्रश्न दिखा रहा हूँ। देखो ये प्रश्न है, तो यहाँ पे देखो A D upon A B और ए ई अपान ए सी, ठीक है। तो देखो ये क्या करने वाले हैं, ये दोनों जो है ये क्या है, समांतर रेखाएं कह रहे हैं, ये दोनों समांतर रेखाएं। तो ए डी कहाँ पे है, ये रहा ए डी, ठीक है। ए डी अपान क्या किया है इन्होंने, A D upon D B कर दिया है, ठीक है। एक ही रेखा में है तो दो हिस्सों में बांट दिया, तो इसको एक दूसरे से भाग दे दिया। इसी तरह से ए ई और भाग दे दिया किससे, ई सी से। देखो ये रहा, भाग दे दिया। अब क्या कर रहे हैं, यहाँ पे इस बार ले रहे हैं डी और बी ले रहे हैं, तो डी बी को अब भाग दे रहे हैं ऊपर वाले से, ठीक है। इसी तरह से जब ई सी लेंगे तो भाग देंगे इस बार ए ई से देंगे, ठीक है। अब दोनों में क्या कर देंगे, दोनों में इसी में प्लस एक जोड़ देंगे, दोनों में प्लस एक जोड़ दिया। प्लस एक जोड़ने के बाद इसका लघुत्तम जो है निकाल लेते हैं, तो ए डी ए डी ऊपर में चला गया, यहाँ पे ए सी ऊपर में चला गया, नीचे में ए डी बस रहेगा, ठीक है, ए डी बस रहेगा। अब देखो अब क्या करना है, अब यहाँ पे जो ए बी वाला है ना, दिखाता हूँ एक मिनट, ये जो मान है ये पूरा मान किसका है, ए बी का मान है, तो ये ए बी आ गया, A B plus A D, A C plus A D, ये ए सी का मान है पूरा देख लो ना, ए सी। तो ए सी के जगह में ये दोनों दो हिस्सों को जोड़ेंगे तो एक बड़ा हिस्सा बनेगा जिसे क्या कहेंगे, ए सी कहेंगे ना, तो ए सी आ गया, ठीक, नीचे वाला जैसा वैसा रहेगा, ठीक। अब ये सभी क्या है, ये पहला और इसके साथ तुलना करेंगे, तो ये दोनों के साथ तुलना करने पर देखो ये तुलना कर दिए तो ए डी अपान क्या हो जाएगा, A D upon A B, ठीक है, क्योंकि ए डी ये जो ए डी है, ठीक है, A B upon A D और A C upon A E upon A C प्राप्त होगा, ठीक। चलो इसी तरह से देखो ये भी वैसा ही प्रश्न है, जो प्रश्न मैं अभी आपको दिखा रहा हूँ इसका सबका सॉल्यूशन छोटा है और ये सब दो दो नंबर के प्रश्न है, ठीक है। सिद्ध कैसे करना है, तो यहाँ पे दिया है कि ये पूरा लिख दिया, ये फॉर्मेलिटी है। इसके बाद ये ये जो है ए एम ए बी, ठीक है, इसको देख लो, ऐसा सॉल्यूशन होगा। चौथा दिखा देता हूँ, चौथा भी वैसी है, फॉर्मेलिटी वाला है, ठीक है। क्या निकालना है भाई, यहाँ पे B F upon F E बराबर बी अपान ई सी, इस तरह से करना है। तो ये देख सकते हो, ये वाला जो है यहाँ पे लिख दिया है ना, और एक मिनट कहाँ पे है डी, ये दोनों को क्या कर रहे हैं, पहले समांतर सिद्ध करेंगे। तो देखो कहाँ पे है भाई, डी और ये ई और ये ए और सी, ठीक है। तो इसके अंदर जो रेखा आ रहा है उसके लिए ये वाला सूत्र लगा दिए, और ये वाला जो आ रहा है ना, ये वाला, इसके लिए हमने ये वाला सूत्र लगा, दोनों की तुलना कर दिए, तो तुलना करने पर ये मान प्राप्त हो गया, ठीक है। पांचवा भी देखो सेम टू सेम वैसे ही बनेगा, ठीक है। इसको ज्यादा समझाने की जरूरत नहीं है, मैं आपको दिखा रहा हूँ इसका उत्तर, मैं वीडियो ज्यादा लंबा नहीं करूंगा। छठवां भी देख लो, छठवां ये रहा, ठीक है। यही सब प्रश्न एग्जाम में आएंगे और बाहर से कोई भी प्रश्न नहीं आएगा, तो आपको ये सारे प्रश्न देखना है अच्छे से।
ये सब दो दो नंबर के प्रश्न हैं। ये सातवां प्रश्न देख सकते हो, ठीक है। सबके सॉल्यूशन एक है। ये पूरा फॉर्मेलिटी जो होता है ना, जो जितना तुम लिख सकते हो लिख दो, फॉर्मेलिटी ही है। मेन जो सॉल्यूशन है बस इतना ही सॉल्यूशन है। कुछ चीजें ऐसे प्रश्नों में क्या होता है कि बताना पड़ता है कि ये ये चीज है, ठीक है, ये ये पूरा सॉल्यूशन देख लो। फिर नौवां प्रश्न दिखाता हूँ, ये भी दो नंबर का है, ठीक है, ये वाला। और कुछ प्रश्न जो है वो यहाँ पे है, ठीक है। अब दसवां देखो, नौवां हो गया, दसवां, ठीक है, दसवां देख सकते हो इसका सॉल्यूशन कैसे हुआ है। ग्यारहवां भी देख लो, ग्यारहवां को भी आपको प्रैक्टिस करना है, तो ग्यारहवां का पूरा सॉल्यूशन ये रहा। और बारहवां दिखाता हूँ मैं आपको, बारहवां ये रहा, बारहवां का पूरा सॉल्यूशन, ठीक है। तेरहवां प्रश्न देखो, तेरहवां का ये रहा पूरा सॉल्यूशन। चौदहवां प्रश्न देखो, इसका भी पूरा सॉल्यूशन दिखा देता हूँ, ये रहा। और ये पंद्रहवां प्रश्न है, ठीक है, पंद्रहवां प्रश्न ये रहा। इसमें जो है पंद्रह प्रश्न ऐसे प्रश्न नहीं आते हैं, सोलहवां दिखाता हूँ। सोलहवां प्रश्न जैसे ये ऐसे प्रश्न आते हैं, सोलहवां प्रश्न वाले जैसे। सत्रहवां प्रश्न भी दिखा देता हूँ, सत्रह के भी चांसेस कम होते हैं। एक मिनट, ये सत्रहवां प्रश्न है, ठीक है, ये सत्रहवां प्रश्न, ठीक है। इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ अट्ठारहवां प्रश्न, ये अट्ठारहवां है। यही सारे प्रश्नों की आपको प्रैक्टिस करना है, ठीक है, ज़्यादा प्रश्न नहीं है इसमें। ये अट्ठारह और ये उन्नीसवां प्रश्न, छोटे छोटे हैं, ठीक है, ये हो गया यहाँ तक के। और ये रहा बीसवां प्रश्न, ठीक, बीसवां यहाँ तक के। और ये रहा इसका आधा, और इक्कीसवां प्रश्न, ये अंतिम प्रश्न है। तो इतने प्रश्नों की आपको प्रैक्टिस करना है, ठीक है। तो इक्कीस तक के प्रश्न जो दिया है ना, अभी मैंने जो दिखाया है जितने प्रश्न, यही यही सारे प्रश्न जो है आपके एग्जाम में आपको देखने को मिलेगा। आपको और ज़्यादा प्रश्नों की प्रैक्टिस करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। मैं देख रहा हूँ और थोड़ी आएगा, नहीं बस इतना ही आएगा, ठीक है। तो प्रश्न बैंक और दोनों को मिला के मैंने I am P प्रश्न आप लोगों को दे दिया।